स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Exam Warriors पे। आज हम पढ़ने वाले हैं old_current_affair से जुड़े 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो आज के वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको आपको नोट ज़रूर कर लेना है। साथ ही अगर आपको हमारे द्वारा पूछे गए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लगते हैं तो आप हमारे TELEGRAM चैनल को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा, वहाँ पर भी डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, किस राज्य में भारत का पहला जेंडर पार्क स्थापित किया गया है? तो आपको याद रखना है केरल राज्य में भारत का पहला जेंडर पार्क स्थापित हुआ है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा 2011 की जनगणना के अनुसार केरल देश का सबसे अधिक लिंगानुपात वाला राज्य है। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार एग्जाम में पूछा गया और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 2 है, भारत और किस देश की वायुसेना के मध्य एक्स डेजर्ट नाइट 2021 युद्धाभ्यास हुआ है? तो आप याद रखिएगा भारत और फ्रांस इन दोनों देशों की वायुसेना के मध्य एक्स डेजर्ट नाइट 2021 युद्धाभ्यास हुआ है। साथ ही आपको याद रखना है फ्रांस की राजधानी पेरिस है और पेरिस में है यूनेस्को का मुख्यालय। यूनेस्को जिसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को, यानी कि 1945 में 16 नवंबर को यूनेस्को की स्थापना हुई थी और इसका मुख्यालय है फ्रांस की राजधानी पेरिस में। साथ ही आपको एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि फ्रांस के वर्तमान में राष्ट्रपति है इमैनुअल मैक्रोन। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि इमैनुअल मैक्रोन किस देश के राष्ट्रपति हैं, तो फ्रांस के हैं। इंपॉर्टेंट फैक्ट और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 3 है, थंडर स्टॉर्म रिसर्च परीक्षण केंद्र की स्थापना किस राज्य में की गई है? तो जैसा कि आप जानते हैं कि भारत में सबसे अधिक चक्रवात ओडिशा राज्य में आते हैं, तो ओडिशा राज्य में ही थंडर स्टॉर्म रिसर्च परीक्षण केंद्र की स्थापना की गई है। साथ ही आपको कई ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं जो ओडिशा राज्य से जुड़े हैं। ओडिशा राज्य की राजधानी है भुवनेश्वर। यहाँ पर मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और राज्यपाल है गणेशी लाल। अब आपको कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। ओडिशा राज्य में महानदी पर हीराकुंड बांध स्थित है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि हीराकुंड बांध किस नदी पर है, तो महानदी पर स्थित है, और किस राज्य में है, तो ओडिशा राज्य में है। ओडिशा राज्य में है कोणार्क सूर्य मंदिर, जिसका निर्माण 1250 ईस्वी में गंग वंश के शासक नरसिंह देव के द्वारा करवाया गया था। साथ ही आपको याद रखना है ओडिशा को प्राचीन समय में कलिंग के नाम से जाना जाता था और कलिंग का युद्ध हुआ था 261 ईसा पूर्व। आपको याद रखना है 261 ईसा पूर्व मौर्य वंश के तीसरे शासक अशोक और कलिंग के राजा नंदराज के मध्य ओडिशा में, ठीक है दोस्तों, प्राचीन समय में कलिंग का युद्ध हुआ था और कब हुआ था, तो 261 ईसा पूर्व हुआ था। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा कि सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म ओडिशा के कटक में 23 जनवरी अठारह को हुआ था। ये क्वेश्चन एसएससी सीएचएसएल में पूछा गया था कि स्वतंत्रता सेनानी सुभाष चंद्र बोस जी का जन्म किस शहर में हुआ था? तो आपको याद रखना कटक में हुआ था, जो कि ओडिशा में स्थित है। अब आज का आपके लिए क्वेश्चन है कि 23 जनवरी अठारह को इनका जन्म हुआ था, तो 23 जनवरी 2021 को इनकी 125वीं जयंती मनाई गई है। अब आपको बताना है कि इनकी जयंती को किस दिवस के रूप में मनाया गया है, पहली बार इनकी जयंती को किस दिवस के रूप में मनाया गया है। इसका क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। ये क्वेश्चन आज का आपके लिए है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, रेल मंत्रालय ने किस वर्ष तक सभी ब्रॉडगेज मार्गों के विद्युतीकरण का लक्ष्य रखा है? तो आपको याद रखना, रेल मंत्रालय के द्वारा सन 2023 तक सभी ब्रॉडगेज मार्गों के विद्युतीकरण का लक्ष्य रखा गया है। साथ ही आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि रेलवे के नए अध्यक्ष और सीईओ सुनीत शर्मा बने हैं। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है, जनवरी के महीने में रेलवे के नए अध्यक्ष और सीईओ सुनीत शर्मा बने हैं। ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ई वॉच मोबाइल ऐप किस राज्य सरकार द्वारा लॉन्च किया गया है? तो आपको याद रखना है कि आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने ई वॉच मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। जैसे कि आप जानते हैं 2021 में जो बजट पेश किया गया था, इसे लोगों तक पहुंचाने के लिए कि प्रत्येक व्यक्ति इस बजट को जान सके, इसके लिए ही आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने ई वॉच मोबाइल ऐप लॉन्च किया था। अब आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी याद रखना है, जैसे कि भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश राज्य जिसका गठन हुआ था 1 जनवरी 1953 को, सन उन्नीस सौ तिरपन में 1 जनवरी को आंध्र प्रदेश राज्य का गठन हुआ था और ये भाषा के आधार पर गठित होने वाला देश का पहला राज्य था। इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर छः है, विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी किस देश ने की है? तो हमारे देश भारत ने विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन 2021 की मेजबानी की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है। साथ ही आप याद रखिएगा कि भारत सात देशों से सीमा लगाता है और भारत के नौ राज्य समुद्री सीमा लगाते हैं। अगर हम बात करें इन सात देशों की तो आपको याद रखना है कि भारत अपने पास में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश इन सात देशों से सीमा लगाता है और भारत के नौ राज्य समुद्री सीमा लगाते हैं, जिसमें गुजरात राज्य सबसे अधिक समुद्री सीमा लगाता है और गोवा राज्य सबसे कम समुद्री सीमा लगाता है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर सात है, विजयनगर किस राज्य का इकतीसवां जिला बना है? तो आप याद रखिएगा कर्नाटक राज्य का इकतीसवां जिला घोषित हुआ है विजयनगर। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। साथ ही एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा कि कर्नाटक राज्य भारत का सबसे अधिक जीआई टैग प्राप्त करने वाला राज्य है। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर आठ है, अनफिनिश्ड अ मेमोयर किन की पुस्तक है? तो आप याद रखिएगा अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा की पुस्तक है जिसका नाम है अनफिनिश्ड अ मेमोयर। साथ ही आपको याद रखना है कि वर्ष 2000 में प्रियंका चोपड़ा मिस वर्ल्ड बनी थी, यानी कि मिस वर्ल्ड 2000 का खिताब जीता था प्रियंका चोपड़ा ने। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि भारतीय अभिनेत्री प्रियंका चोपड़ा ने किस वर्ष मिस वर्ल्ड का खिताब जीता था, तो सन 2000 में जीता था। इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर नौ है, किस राज्य सरकार ने ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाले खिलाड़ी को पाँच लाख देने की घोषणा की है? ये क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा और आपको याद रखना है कि हरियाणा राज्य सरकार द्वारा ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाले खिलाड़ी को पाँच लाख रुपए देने की घोषणा की गई है। अब यहाँ पर बात है हरियाणा राज्य की, तो इससे जुड़े कई इंपॉर्टेंट फैक्ट आप याद रखिएगा। हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़। वर्तमान में यहाँ पर मुख्यमंत्री है मनोहर लाल खट्टर और राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्य। साथ ही आपको याद रखना है 2011 की जनगणना के अनुसार सबसे कम लिंगानुपात वाला राज्य हरियाणा है। साथ ही आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि हरियाणा राज्य सरकार द्वारा जो बजट पेश किया गया था इसमें दो फिल्म सिटी स्थापित करने की घोषणा की गई है। इंपॉर्टेंट और ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है किस राज्य ने दो फिल्म सिटी स्थापित करने की घोषणा की है, तो हरियाणा राज्य सरकार द्वारा दो फिल्म सिटी स्थापित करने की घोषणा की गई है। आज का हमारा अंतिम और दसवां क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर महागठबंधन के महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि अजय माथुर अंतर्राष्ट्रीय सौर महागठबंधन के महानिदेशक नियुक्त हुए हैं। अब इससे जुड़े कई इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखने हैं। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन, इसकी स्थापना हुई थी सन 2015 में। भारत और फ्रांस ने मिलकर अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना की थी सन 2015 में 30 नवंबर को। 30 नवंबर 2015 को अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना की गई थी और ये गठ स्थापना की थी भारत और फ्रांस ने मिलकर। साथ ही आपको एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है, तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का मुख्यालय है गुरुग्राम में। ठीक है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। तो ये थे आज के वीडियो से जुड़े old_current affair के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिनको आपको याद ज़रूर करना है क्योंकि आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।